दोस्तों, भारत और बांग्लादेश के बीच टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 का सुपर एट का हाई वोल्टेज और रोमांचक मुकाबला खेला गया। तो बताएंगे इस बड़े मुकाबले का पूरा हाईलाइट वीडियो और आखिरी ओवर तक कौन सी टीम ने इस बड़े मुकाबले को जीतकर रोमांचक जीत प्राप्त कर ली है और कैसे टीम इंडिया की ओर से hardik pandya, विराट कोहली का जलवा देखने को मिला और बाद में कैसे टीम इंडिया के गेंदबाजों ने नया इतिहास रच दिया। तो बताएंगे इस बड़े मुकाबले का पूरा हाईलाइट वीडियो और आखिरी ओवर तक कौन सी टीम ने मुकाबले को जीत लिया है। आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिए। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा लीजिए। दोस्तों, इस बड़े मुकाबले में भारतीय टीम को पहले बल्लेबाजी का मौका मिला। भारत की ओर से विराट कोहली और रोहित शर्मा पारी की शुरुआत करने आए और इन दोनों ने ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी की। जब रोहित शर्मा ने दूसरे ओवर में एक काफी लंबा छक्का लगा दिया तो रोहित शर्मा काफी अग्रेसिव बल्लेबाजी कर रहे थे, तभी एक और चौका लगा दिया, लेकिन रोहित शर्मा अपनी पारी को ज्यादा देर तक नहीं खेल पाए। भैंस ग्यारह गेंदों पर तेईस रन बनाकर आउट हो गए। उसके बाद में विराट कोहली ने भी काफी शानदार बल्लेबाजी की और मैच अट्ठाईस गेंदों पर सैंतीस रन के पारी खेली। विराट कोहली ने अपनी पारी में एक चौका और तीन शानदार छक्के लगाए, लेकिन rishabh pant के बीच मैदान वापसी होते rishabh pant ने भी अग्रेसिव खेल दिखाया और टीम इंडिया का स्कोर तेज गति से सौ के पार पहुंचा दिया। rishabh pant बल्लेबाजी करते हुए काफी शानदार नजर आ रहे थे और rishabh pant चार चौके और दो शानदार छक्के लगा चुके थे, लेकिन एक खराब शॉट के चलते वो भी छत्तीस रन बनाकर पवेलियन लौट गए। बीच मैदान अब शिवम दुबे और hardik pandya आ चुके थे और इन दोनों ने टीम इंडिया की पारी को संभाला और पचास से ज्यादा रन की पार्टनरशिप जड़ दी, जहां शिवम दुबे ने भी काफी आक्रामक बल्लेबाजी की और मैच चौबीस गेंदों पर चौंतीस रन का योगदान दिया, जिनमें तीन छक्के देखने को मिले। लेकिन इसी बीच hardik pandya ने भी अपनी पारी को तेज खेलना शुरू कर दिया था। टीम इंडिया का स्कोर तेज गति से एक सौ सत्तर के पार पहुंचा दिया तो hardik pandya ने एक ही ओवर में लगातार तीन चौके और एक शानदार छक्का जड़ दिया, जिससे टीम इंडिया का स्कोर तेज गति से आगे की ओर बढ़ा और इन दोनों के बीच सत्तर रन की पार्टनरशिप देखी गई। तो वहीं hardik pandya के द्वारा लंबे लंबे छक्के देखने को मिले और hardik pandya अंत तक क्रीज पर टके रहे और नाबाद सत्ताईस गेंदों पर पचास रन के पारी खेली, जिन्हों में चार चौके और तीन शानदार छक्के लगाए, जिसकी बदौलत टीम इंडिया का स्कोर तेज गति से आगे की ओर बढ़ा और भारतीय टीम ने निर्धारित बीस ओवर में पांच विकेट के नुकसान पर एक सौ छियानवे रन बना दिए। टीम इंडिया की ओर से hardik pandya, शिवम दुबे और विराट कोहली द्वारा काफी शानदार पारी खेली गई, जिसकी बदौलत टीम इंडिया ने एक सौ सत्तानवे रन का टारगेट दे दिया। जवाब में लक्ष्य का पीछा करने उतरी बांग्लादेश की शुरुआत भी काफी शानदार रही, जहां उनके ओपनर लिटन दास और तैनज हसन ने काफी शानदार बल्लेबाजी की, लेकिन टीम इंडिया को पहली सफलता hardik pandya ने दिलाई।
जी।
उन्होंने लिटन दास को तेरह के स्कोर पर पवेलियन में पहुंचा दिया और टीम इंडिया को पहली सफलता दिला दी।
उसके बाद में एक शांटो द्वारा काफ़ी शानदार बल्लेबाजी देखी गई। कप्तान शांटो काफ़ी अग्रेसिव अंदाज में खेलते हुए नजर आए थे। तभी गेंदबाजी लेकर kuldeep yadav आए और बैक टू बैक ओवर में टीम इंडिया को एक के बाद एक दो सफलता दिला गए। वहां से ही bangladesh की पारी पूरी तरह से लड़खड़ा चुकी थी और टीम इंडिया के ओर से kuldeep yadav ने मैच चार ओवर में उन्नीस रन देकर तीन विकेट चटका ली, जिससे bangladesh की पारी पूरी तरह से डैशमैच होती हुई नजर आई। उसके बाद में कप्तान शांटो भी जसप्रीत बुमराह के शिकार हो गए। बाद में बल्लेबाजी करने आए महमूदुल्लाह भी ज़्यादा देर तक नहीं टिक पाए, लेकिन अंत तक खड़े रहे और जाकिर अली को भी अर्शदीप सिंह ने पवेलियन में लौटा दिया, जिसकी बदौलत bangladesh की पारी पूरी तरह से लड़खड़ाती हुई नजर आई और bangladesh जो है पूरी तरह से इस बड़े मुकाबले को हार गई और भारतीय टीम ने बड़े अंतर से इस बड़े मुकाबले को जीतते हुए वर्ल्ड कप 2024 के सेमीफाइनल में प्रवेश कर लिया है। ऐसे में टीम इंडिया का अभी एक और बड़ा मुकाबला बचा हुआ है जो कि ऑस्ट्रेलिया के साथ चौबीस जून को होगा। ऐसे में टीम इंडिया अभी भी वर्ल्ड कप 2024 के सेमीफाइनल में पहुंच चुका है। उम्मीद है कि ऑस्ट्रेलिया को हराकर टीम इंडिया टॉप करेगा। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसी अपडेट आप लोगों को मिलती रहे।